हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं Antony and Cleopatra और फ्रेंड्स हमारा प्ले जो कंप्लीट कर चुके हैं हम Antony and Cleopatra, तो उसके आज हम कुछ MCQs डिस्कस करने जा रहे हैं और इसके बाद आपको एक मास्टर वीडियो जो है पूरे प्ले का आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट without wasting any time let's proceed to the MCQs of Antony and Cleopatra. पढ़ लेते हैं फटाफट, फिर सॉल्व करते चलते हैं फ्रेंड्स। और देखिए पहला क्वेश्चन है कि what is the triumvirates attempting to negotiate in Sicily. जो ट्रायमविरेट्स हैं, जो तीन वीरों की टुकड़ी है ट्रायमविरेट्स, और कौन कौन से हैं आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बता दीजिएगा। वो क्या नेगोशिएट करने की कोशिश कर रहे हैं सिसिली में कि ही सरेंडर टू पॉम्पी, पॉम्पी को सरेंडर करें, planning strategies of attack against Pompey's force, की जो स्ट्रेटजीज हैं पॉम्पीज की फोर्सेस की, उनके अगेंस्ट जो है वो प्लानिंग कर रहे हैं कि कैसे उनको उस अटैक अटैक किया जाए, और पीस विद पॉम्पी और joining naval forces with Pompey. और वो क्या चाहते हैं एक्चुअल में, देखिए वो चाहते हैं कि वो पॉम्पी के साथ एक शांति वार्ता, वो एक पीस चाहते हैं पॉम्पी के साथ। What trick does Cleopatra claim to have played on Antony when he was drunk? कौन सी ट्रिक जो है Cleopatra ने प्ले की Antony पर जब वो शराब पिए हुए था? कौन सी ट्रिक थी फ्रेंड्स? देखिए ट्रिक की अगर बात करें तो he had dressed him in women's clothing. उसने जो है उसको वुमन क्लोथिंग में उसने उसको ड्रेस कर दिया था। किसको फ्रेंड्स? Antony को। कौन, कब? जब वो शराब पिए हुए था। What does the message Antony receive from Octavius and Lepidus demand? और कौन से मैसेज को Antony रिसीव करता है ऑक्टेवियस लेपिडस की डिमांड पर? वो कहता है देखिए that he returns and help fight the son of Pompey. वो कहता है कि हम लौट, वह लौट जाए और जो पॉम्पी का बेटा है, पॉम्पी द ग्रेट का जो बेटा है, उसकी वो क्या करे, हेल्प करे लड़ाई में। क्लियर फ्रेंड्स? तो डी वाला ऑप्शन आपका ओके हुआ। आगे बढ़ते हैं कि what does Antony have to return, why does Antony have to return to Rome? Antony को रोम क्यों लौटना पड़ा? To pay debt he is needed for military strategy, his wife is dead and to return a salt. और एक्चुअली अगर रोम लौटने की बात करें तो Antony इसलिए गया था क्योंकि उसको खबर मिली थी कि उसकी जो वाइफ है वो मर गई है। कौन सी पत्नी है शायद पता होगा आपको। क्लियर फ्रेंड्स? और what does Agrippa want Antony to do? Agrippa क्या चाहता है Antony से करने के लिए? कि वो marry Cleopatra, marry Octavia, go to front line और अपोलोजाइज टू the triumvirates. Actual में एग्रीप्पा चाहता है कि वो ऑक्टेविया से शादी कर ले।
और what does Cleopatra accuse Antony? Cleopatra किस चीज़ के लिए Antony को एक्यूज़ करती है? क्या एक्यूज़ करती है? देखिए, थेफ्ट, ट्रेजन, डिसरिस्पेक्ट, लाइंग। उसका कहना है कि वो जो है उसके साथ ट्रेजन यानी वो उसको धोखा दे रहा है। क्लियर? इस चीज़ का वो एक्यूज़ करती है, आरोप लगाती है। Why does Ventidius say his army so successful? Ventidius क्यों कहता है कि इसकी आर्मी सक्सेसफुल है? क्यों कहता है? क्योंकि एक्चुअल में देखिए they are well fed and well cared for. Well fed हैं, बढ़िया से वो अरेंज्ड हैं, बढ़िया से वो मैनेज्ड हैं एकदम। आगे कहते हैं, आगे बढ़ते हैं कि सूथसेयर कमेंट सजेस्ट, सूथसेयर का जो कमेंट है वो क्या बताता है? Cleopatra is a traitor, Antony's success will be unparalleled, Antony will fall to Octavius और Fulvia will kill Antony. Soothsayer जो है, जो भविष्यवक्ता है, जिसको क्लियोपेट्रा बुलाती है भविष्य देखने के लिए, अपना हाथ दिखाती है, वो एक्चुअली वो, वो एक भविष्य बताता है। वो कहता है कि Antony का जो भविष्य है वो उज्जवल नहीं है, Antony का पतन होगा। Of what does Octavius accuse Antony? Octavius Antony को क्या एक्यूज करता है? ऑक्टेवियस कहता है कि वो failure to aid the other triumvirates, कि वो दूसरे ट्रायमविरेट्स का जो साथ है वो उसमें वो चूक गया है, उसमें असफल रहा है। Clear friends? Who passes out at the state dinner from drunk drink and must be carried to shore, कि किसको जो है, आ, कौन मरा जाता है, कौन परेशान हो रहा है, आ, डिनर पर ड्रिंक करने के लिए और, आ, उसको तट पर ले जाया जाता है। अगर बात करें तो लेपिडियस है, लेपिडियस परेशान है, अ, शराब पीने के लिए। What does Cleopatra contribute to Antony's battle with Caesar? कि जो Cleopatra है वो Antony का जो बैटल है सीजर से जो लड़ाई करता है Antony सीजर से, उसमें Cleopatra का क्या कंट्रीब्यूशन है? Cleopatra एक्चुअली उसे क्या करती है फ्रेंड्स, एक फ्लीट है 60 शिप का, उसको वो भेज देती है। Clear? What solution does Agrippa propose to establish peace between Caesar and Antony? क्या सॉल्यूशन एग्रीप्पा प्रपोज करता है शांति वार्ता के लिए, शांति के लिए सीजर और Antony के बीच में? देखिए वो कहता है कि Antony को जो ऑक्टेविया है उससे शादी कर लेनी चाहिए। ये एक सॉल्यूशन जो है वो एग्रीप्पा रखता है सीजर और Antony के बीच।
आगे बढ़ते हैं। Upon leaving Egypt what does Antony send to Cleopatra as a gift? जब इजिप्ट छोड़ता है तो Antony क्या गिफ्ट Cleopatra के लिए भेजता है? एक्चुअली एक मोती होता है जो वो गिफ्ट भेजता है। वो why does Caesar condemn Antony for abandoning Rome? Caesar जो है वो Antony को अबेंडन करता है, कंडेम करता है कि उसने रोम को त्यागा। क्या कंडेम करता है? पढ़ लेते हैं सारे ऑप्शन पहले एक बार। He does not like the fact that Antony is having more fun than he is. He cannot collect taxes on Antony's unoccupied lands. Uh, he himself loves Cleopatra and is jealous of Antony's relationship. कोई भी ठीक नहीं है। ऑब्वियसली लास्ट वाला ऑप्शन ठीक होना चाहिए। He and Lepidus are left with the unfair burden of responding to Pompey's armies by themselves. कि वो और लैपिडस जो है वो बचे हुए हैं, अनफेयर बर्डन है उन पे, जो पॉम्पी की जो आर्मीज हैं उन, उन उसको रेस्पॉन्ड करने के लिए। Why according to the soothsayer should Antony leave Rome? Antony को क्यों रोम को छोड़ देना चाहिए सूथसेयर के अकॉर्डिंग? तो as long as Antony remains in Rome his fortune will be overshadowed by Caesar's. Yes, obviously पहला आंसर ही आपको सही मिल गया कि वो सूथसेयर कहता है कि जब तक Antony रोम में है तब तक उसका जो भविष्य है वो सीजर के सामने कुछ नहीं है, यानी उसका जो भविष्य है वो उज्जवल नहीं है। How does Pompey react to Menas suggestion that they kill? Yes. How does Pompey react to Menas suggestion that they kill the Roman triumvirates and thereby make Pompey the most powerful man alive? तो क्या सजेशन पॉम्पी देता है पॉम्पी के जो हाउ डज पॉम्पी, पॉम्पी क्या रिएक्शन देता है मेनाज जब सजेशन देता है कि उन्हें जो है ट्राइमविरेट्स को मार देना चाहिए। क्लियर? देख लेते हैं ज़रा क्या आंसर होना चाहिए इसका। पहला क्वेश्चन, पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं friends. He appreciates the thought but urges Menas to await a more fitting time to attack the triumvirates. उस विचार का वो अप्रिसिएशन करता है और मेनास से अर्ज, अर्ज करता है कि उन्हें और प्रॉपर टाइम चाहिए ट्राइमविरेट्स पर अटैक करने के लिए। He is dismayed with Menas disregard for human life. He tells Menas to do whatever needs to be done to secure him control of the world. और he wishes Menas done the deed without telling him. Obviously friends देखिए, ही विशेज, वो चाहता है कि मेनास जो है हैड डन द डीड, इस काम को कर दे बिना उसको बताए हुए। तो डी वाला आंसर आपका ओके हो गया।
आगे बढ़ते हैं। What do Charmian and Eras do in order to foresee their futures? कि चार्मियान और इरास क्या करते हैं in order to foresee their future, अपने, ताकि वो अपने भविष्य को देख सके। क्लियर? <coughs> ऑब्वियसली चार्मियान और इरास क्या करते हैं भविष्य देखने के लिए, एक सूद सेयर को बुला लेते हैं और उनको अपनी जो, अ, पाम है वो दिखाते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है friends, how does Cleopatra kill herself? Cleopatra अपने आप को कैसे मारती है? अ, वो सुसाइड करती है और कैसे करती है? एक पॉइजनस स्नेक से अपने आप को कटवा लेती है। तो सी वाला आंसर आपका ओके हो गया। आगे बढ़ते हैं। How does Cleopatra react to the news that Antony has married Octavia? Cleopatra को जब पता लगता है कि Antony ने ऑक्टेविया से शादी कर ली है तो वो जो है क्या उसकी रिएक्शन होती है? एक्चुअली जो मैसेंजर आता है, देखिए पढ़ लेते हैं ज़रा पहले ऑप्शन कि she faints, she sends Antony a letter demanding that he never return to Egypt. पहला तो हो गया फेंट हो जाती है, दूसरा एक लेटर भेजती है कि वो कभी इजिप्ट ना आए। And he she beats her messenger, messenger को पीटती है। Then orders him to go and size up the competition, और उसको कहती है भाग जा। She quotes Caesar. Obviously friends, easy question है, जानकारी है आपको कि वो मैसेंजर को पीट देती है। नेक्स्ट है friends, how does Antony react to the news of Fulvia's death? जब Antony को पता लगता है कि फुल्विया की मृत्यु हो गई है तो वो क्या रिएक्ट करता है? He regrets having wished her dead and wished her back. तो वो पछताता है, वो कहता है कि फुल्विया जैसी महिला जो है वो काश दोबारा वो जिंदा हो के आ जाए। क्लियर? और बड़ी एक प्यारी सी कोट भी, अ, इसी रेफरेंस में मैंने आपको दी थी फ्रेंड्स, ध्यान हो तो आपको। आगे बढ़ते हैं। When Cleopatra's messenger brings word to his queen that Antony has married Octavia, she beats him severely. Clear? And later though she praises the same man for his good service, what brings about this change of heart? पहले तो वो क्या करती है, मैसेंजर को पीटती है क्लियोपेट्रा। जब उसे पता लगता है, मैसेंजर खबर लाता है कि Antony ने ऑक्टेविया से शादी कर ली है, और उसके बाद वो उसकी प्रशंसा करने लग जाती है। क्लियर? तो कौन सी चीज़ है जिससे उसमें चेंज आता है? अगर ऑप्शन भी पढ़ लेते हैं। The messenger reports that Octavia is plain looking and generally unimpressive. Yes, obviously answer यही है कि जब मैसेंजर कहता है कि ऑक्टेविया कैसी है, प्लेन लुकिंग है, सीधी सादी है और जनरली अनइम्प्रेसिव, अनइम्प्रेसिव है, कुछ नहीं है, वो सुंदर नहीं है।
How does Enobarbus react to Antony's gift and well wishes? कि इनोबार्बस Antony के जो गिफ्ट हैं और वेल विशेस हैं उन पर क्या कैसे रिएक्ट करता है? He feels extreme guilt and determines to die rather than fight him. वो गिल्ट फील करता है और मर जाना चाहता है, फाइट की जगह उसकी मरने की इच्छा होती है। ऑब्वियसली फ्रेंड्स ये आंसर आपका सही है। He believes that Antony has lost his mind and he realizes that he has made a terrible mistake. He gives the treasure to the peasants of Alexandria. पहला वाला आंसर आपका ओके है। The triumvirates, the triumvirates offer Pompey uh, control of Sicily and Sardinia in exchange of what? किसके बदले में पॉम्पी को कंट्रोल दे दिया जाता है सिसिली का और सार्डिनिया का? He is worried that he will not attack. Yes, नहीं है आंसर ये तो friends. Ridding the seas of pirates and furnishing Rome with supplies of wheat. Obviously ये आंसर होना चाहिए। वेलकमिंग एंटोनीज मदर, मदर का कोई रोल नहीं। A percentage of the good seized by his navy, जो सामान सीज कर लिया था उसकी नेवी में। ऑब्वियसली फ्रेंड्स देखिए, अगर कंट्रोल की बात करें, पॉम्पी को कंट्रोल इसलिए दे दिया गया क्योंकि वो ridding the seas of pirates की जो सी है, समुद्र है, वहाँ से पायरेट से छुटकारा मिल जाए और रोम पर जो रोम के लिए जो वीट जा रहा है वो सही सलामत पहुँच जाए। क्लियर? तो ये आंसर आपका हो गया। After arriving in Athens, why does Antony send Octavia immediately back to Rome? Athens पहुंच जाने के बाद Antony ऑक्टेविया को तुरंत रोम क्यों भेज देता है? He cannot pretend that he loves her as he loves Cleopatra. He wishes her to make peace between himself and Caesar, who has disparaged his name in public. Obviously friends, देखिए एथेंस एथेंस में पहुंचने के बाद Antony जो है ऑक्टेविया को तुरंत रोम भेजता है। उसके पीछे उसका उद्देश्य होता है, वो चाहता है कि एक शांति हो जाए उसके और सीजर के बीच, ताकि उसकी जो है पब्लिक के सामने उसकी निंदा ना हो। क्लियर? तो बी वाला आंसर आपका ओके हो गया, ये वाला। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ जाते हैं। Whom does Antony order to kill himself? Antony किसको ऑर्डर देता है अपने आप को मारने के लिए? ऑब्वियसली फ्रेंड्स देखिए कौन है, इनोबार्बस, मार्डियन, डायोमीडीज और इरोस। Antony किसको कहता है? इरोस को कहता है भाई तू मुझे मार डाल। Why does Ventidius refuse to push on into Parthia? Ventidius क्यों मना कर देता है पार्थिया जाने के लिए?
देखिए, without Antony's leadership he fears defeat. Like Caesar, his soldiers resent, resent Antony's loyalty to Egypt and cannot be counted on fight further battles in Antony's name. He has lost too many soldiers and does not want to lose more. He does not want to win Antony's disfavor by outperforming him in battle. Obviously वो चाहता है, he does not want to win Antony's disfavor. वो चाहता है कि Antony का disfavor मैं ना प्राप्त करूं। How does Cleopatra repay Antony after leading him into a retreat? किस तरह से जो Cleopatra है वो रिपे करती है Antony को, uh, with a kiss, with a promise of marriage, by giving him her kingdom, by agreeing to seduce Caesar so that Antony may kill him. Obviously क्या करती है, उसको एक किस करके वो उसका welcome करती है। What does Antony request of Caesar after losing the battle to him? Antony क्या रिक्वेस्ट करता है सीजर से जब वो बैटल को खो देता है, बैटल को हार जाता है? To be publicly vilified for his cowardly behaviour, to be judged fairly by a jury of his peer, to be allowed to live in Egypt with Cleopatra. Obviously क्या चाहिए था उसको, तो Antony को क्या चाहिए था, Cleopatra चाहिए थी। तो ऑब्वियसली इसका आंसर क्या है, सी है। वो कहता है कि उसे इजिप्ट में Cleopatra, Cleopatra के साथ रहने दिया जाए। आगे बढ़ते हैं friends, how does Antony react to the news of Caesar's refusal to grant him permission to live in Cleopatra in Egypt? कि how does Antony react, Antony क्या रिएक्ट करता है इस न्यूज़ पर जब सीजर उसको इजिप्ट में रहने की परमिशन नहीं देता। देखिए अगर बात करें तो ही बिकम्स एनरेज्ड, वो गुस्सा हो जाता है, बिल्कुल ठीक है अभी तक तो, and determines to challenge Caesar in one on one combat. और वो सीजर को एक ड्यूअल में कहता है आ जा और मैं तुझसे एक पहले तेरे साथ ही हिसाब चुकता कर लूँ। क्लियर, एक कम्बैट के लिए वो तैयार हो जाता है, मन बना लेता है। On the night before his fight with Caesar, what sign of bad fortune do Antony soldier encounter? On the night before his fight, Caesar से लड़ाई की, लड़ाई से पहले की जो नाइट है उसमें what sign of, कौन सा बैड फॉर्च्यून जो है Antony के सोल्जर को दिखाई देता है? A full moon, a black cat, strange music, a man with no legs. Obviously friends उसको एक स्ट्रेंज म्यूजिक सुनाई देता है।
काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन है फ्रेंड्स। ऑब्वियसली एक बार और आप वीडियो ढंग से देख लें और क्वेश्चन ये ज़रूर नोट कर लें या इनको लर्न कर लें। How does Antony react to the news of Enobarbus desertion? Enobarbus के डिसर्शन पर Antony का क्या रिएक्शन होती है जब वो इस न्यूज़ को सुनता है? He curses friends disloyalty, नहीं। He vows to kill Enobarbus, इनो मारने का मतलब ही नहीं है। He believes that everyone must follow his own conscience and therefore respect Enobarbus decision. He grieves for having corrupted an honest man and orders his friend's possession return to him. बिल्कुल देखिए ये वाला आंसर हो गया आपका। He grieved for having corrupted an honest man. वो गुस्सा करता है, दुख दुखी होता है कि एक ईमानदार आदमी जो है वो उसे छोड़ के चला गया है। आगे बढ़ते हैं। What does Charmian suggest that Cleopatra do in order to quell Antony's anger against her? कि चार्मियान क्या सजेस्ट करता है कि Cleopatra करे अपने जो Antony के प्रति गुस्सा है उसको कम करने के लिए। Publicly denounce Caesar, send him word, his him word that she has killed herself, uh, write with write him a love letter and leave Alexandria. Obviously वो कहता है कि ये खबर पहुंचा दी जाए कि उसने अपने आप को मार लिया है, कि उसने सुसाइड कर ली है। What does Caesar intend to do with Cleopatra after Antony's death? कि सीजर क्या चाहता है Cleopatra के साथ Antony की मृत्यु के बाद? कि marry her, keep her on display in Rome and kill her, send her into exile. वो क्या चाहता है? वो चाहता है कि उसको रोम में डिस्प्ले करने के लिए उसको रखा जाए। किसको? Antony की बॉडी को। क्लियर फ्रेंड्स, तो ये 33 क्वेश्चंस थे जो हमने डिस्कस किए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन है। इनको ज़रूर आप पेन डाउन कर लें और लर्न कर लें। चलिए फ्रेंड्स, आई होप आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा और अपने जो वैल्यूएबल कमेंट्स हैं वो ज़रूर दें और फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल पर सब्सक्राइब करें, शेयर करें फ्रेंड्स को और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें ताकि जो भी लेक्चर चैनल पर आए सबसे पहले आप तक पहुंचे। और फ्रेंड्स, अभी तक Million Minds English एप्लीकेशन आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं किया है तो उसको ज़रूर डाउनलोड करें, उस पर जो सीरीज चल रही है उसका आप लाभ उठाएं। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.